माता ही दोस्तों, माता रानी आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें और आप जीवन में खूब सारी तरक्की करें। इसी के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ जितिया पर्व के बारे में। साल 2024 में जितिया जो पर्व है वो आने वाला है। आने वाली 25 सितंबर को पूरी विधिवत रूप से जितिया पर्व जो है वो मनाया जाएगा। ऐसे में बहुत सारी बहनें प्रश्न करती हैं कि दी जितिया व्रत वाले दिन हमें बाल जो है वो धोनी चाहिए या नहीं धोनी चाहिए, क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए। तो आज के वीडियो में संपूर्ण जानकारी जो है वो आप सबके साथ शेयर करूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और जान लेते हैं जितिया महापर्व में जो बाल हैं वो धोएं या ना धोएं। तो देखिए, जैसे कि आप सबको पता है कि जितिया का जो पर्व होता है, जब हम पूजा पाठ करते हैं तो बालों को खोल के स्नान किया जाता है और फिर बालों से जो पानी टपकता है, ऐसा माना जाता है जो पितर हैं वो वही पानी पीते हैं। अब ये कितनी सच्चाई है कितनी नहीं, ये तो मुझे नहीं पता है, लेकिन ऐसा मैंने सुना है। तो जो पितृ होते हैं वो बालों से ही पानी पीते हैं, जो आपके पितृ हैं, जो आपके पूर्वज हैं। तो ऐसे में जो बाल हैं वो ज़रूर भिगोने चाहिए। वैसे तो जिस दिन नहाए खाए होता है उस दिन आपको साबुन या शैम्पू जो भी लगाते हैं उस, उससे लगा के अच्छे से बाल वगैरह धो लेने चाहिए। उसके बाद जिस दिन जितिया का पर्व है, जैसे 25 तारीख को, तो उस दिन आपको किसी भी नीर, तालाब, सरोवर जहाँ भी स्नान कर रहे हैं या घर के पानी में गंगा जल डाल के स्नान कर रहे हैं तो आपको बालों से ही स्नान करना चाहिए। और जो बाल हैं उनका पानी जो है वो आपको पोंछना नहीं चाहिए, गीले बालों से ही आपको पूजा पाठ जो है वो करना चाहिए। ऐसा माना गया है कि अगर गीले बालों से आप पूजा पाठ करती हैं तो आपके जो पितर हैं उनका तर्पण हो जाता है। इसलिए बालों को धोने का विधान बताया गया है और बाल जो है वो आपको ज़रूर धोने चाहिए। साथ ही साथ एक प्रश्न और आ रहा है कि कथा सुनने के बाद पानी जो है वो पीना चाहिए या नहीं पीना चाहिए। तो देखिए, अगर आप बीमार हैं, अगर आप बुजुर्ग हैं, अगर आपको व्रत करने में तकलीफ़ हो रही है, आप बहुत ज़्यादा मान लीजिए परेशानी से गुजर रही हैं, तो आपको कथा, जब जितिया की कथा हो जाती है उसके बाद जो पानी है वो आपको पी लेना चाहिए। शाम के समय जिस समय जितिया की कथा हो जाए उस समय आपको पानी जो है वो पी लेना चाहिए। लेकिन बहुत सारे लोगों का ऐसा मानना है कि जितना ही खुर जितिया क्योंकि कहा जाता है, तो जितनी ही खर प्यास हो जाती है उतना ही बच्चे के लिए ज़्यादा अच्छा बताया गया है। लेकिन जो शरीर है, जो जान है, तभी न जहान है। ऐसा मत सोचिए कि बच्चे को कोई दिक्कत होगी, कोई परेशानी होगी, ऐसा कुछ नहीं होगा। जितनी देर आपसे रहा जा रहा है उतनी देर कोशिश करिए। और इस दिन जैसे जितिया का पर्व होता है, बहुत सारे लोग ग्रामीण इलाकों से जुड़ी हुई बहनें होती हैं, उनको सारा कामकाज जो है वो करना होता है, तो प्यास जो है वो बहुत ज़्यादा लगती है। तो इस दिन कोशिश करिए जो भी काम ज़रूरी हैं वो एक दिन पहले ही निपटा लें या एक एक दिन बाद निपटाएं। इस दिन कम से कम काम करें, झाड़ू वाड़ू कम लगावें ताकि कीड़े मकोड़े ना मरें, क्योंकि इस दिन जीव की रक्षा की जाती है तो किसी को मारना नहीं चाहिए।
साथ ही साथ ज़्यादातर आप पंखे या एसी अगर आपके घर में है तो उसमें मतलब लेटें बैठें ताकि आप ठंडे में रहेंगी तो आपको प्यास वगैरह जो है वो ना लगे। लेकिन अगर आपसे बर्दाश्त के बाहर है, प्यास बहुत ज़्यादा लग रही है तो आप कथा सुनने के बाद में पानी पी सकती हैं, इसमें कोई दिक्कत जो है वो नहीं है। लेकिन ऐसा माना गया है कि जब कोई बड़े पर्व होते हैं, बड़े व्रत होते हैं, उनको हम करते हैं तो हम पशु बन के अगर पानी पीते हैं तो उसका दोष भी नहीं लगता है। साथ ही साथ जो व्रत है वो पूर्ण भी माना जाता है। तो कोशिश करिए इस दिन गऊ बन के पानी पी लीजिए, मतलब एक थाली में थोड़ा सा गंगा जल डालिए, फिर उसके बाद शुद्ध पानी डालिए, उसके बाद आपको बैठ के जिस तरीके से गाय चाट चाट के पानी पीती है उस प्रकार से आपको जो पानी है वो पीना चाहिए। इससे आपके ऊपर दोष भी नहीं लगेगा और जो व्रत है वो आपका पूर्ण माना जाएगा। तो आप इस प्रकार से पानी जो है वो पी सकते हैं। बहुत ज़्यादा मौसम जो है वो ख़राब हो रहा है, गर्मी इस समय बहुत ज़्यादा है और ऐसे में प्यास लगेगी ही लगेगी, तो आपको बहुत ज़्यादा विचार नहीं बनाना है। पूरा दिन आप व्रत रखें, फिर कथा सुनने के बाद आप पानी जो है वो पी सकती हैं अगर आपसे नहीं रहा जा रहा है तो। अगर आपसे रहा जा रहा है तो फिर आप अगले दिन पारण करके ही पानी पिएँ। अगर आपसे नहीं रहा जा रहा है तो फिर आप उसी दिन 25 तारीख को कथा सुनने के बाद में पानी जो है वो पी सकती हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये छोटा सा वीडियो आप सबके लिए काफ़ी ज़्यादा मददगार रहा होगा। वीडियो पसंद आया तो आप मुझे सपोर्ट ज़रूर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करके। आज का वीडियो यहीं पे समाप्त कर रही हूँ दोस्तों। जय माता दी।